सपने में सांप के काटने का ये है मतलब जाने अब आगे क्या होगा। सांप चाहे सपने में हो या रिल लाइफ में, लेकिन दर सबको लगता है। सांप से जुड़े कुछ सपनों का अर्थ शुब होता है तो कुछ अशुब माने जाते हैं। वहीं जोतिश में ऐसा बताया गया है, जब किसी व्यक्ति की कुंडली में काल सर्पदोश होता है, तो उसे सांप के सपने आते हैं। आज हम आपको बताने जा रही हैं कि स्वपन शास्त्र के अनुसार सपने में सांप को देखने का क्या अर्थ होता है। धार्मिक मान्यताओं में सांप देविये जीव माना गया है और उनकी कूजा होती है। लेकिन सपने में यदि आपको सांप डस ले तो इसका क्या अर्थ होता है? सांप से जुडे सपनों का क्या अर्थ होता है? नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है हमारे चैनल धर्मा बचन पर ऐसी और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइप करें सपने में साम्थ के काटने का मतलब स्वपन शास्त्र में बताया गया है कि अगर सपने में किसी को सांप काट लेता है तो उसे आने वाले समय में कोई गंभीर बीमारी हो सकती है वहीं अगर सपने में सांप आपके पीछे पड़ा हो और आपको काट न पाए तो समझ लीजिए कि असल जीवन में आपकी किसी बड़ी समस्या का अंठ होने वाला है और आपके हाथ कोई बड़ी सफलता लग सकती है सपने में सांप का दांत देखना अगर आपको सपने में कोई सांप मोह खोले दिखे और उसके दांत नजर आएं तो ऐसा माना जाता है कि आने वाले समय में आपके साथ कुछ बहुत ही अशुब होने वाला है ऐसे में आपको सतर्क हो जाना चाहिए कोई अपना आपको धोखा दे सकता है या फिर बिजनिस में बड़ा नुकसान हो सकता है। सपने में सफेद सांप देखना अगर आप सपने में सफेद रंग का सांप देखते हैं तो ऐसा सपना शुभ माना जाता है। स्वपन शास्त्र में बताया गया है कि ऐसा सपना आने प पर आपको खुश हो जाना चाहिए सपने में सांप को मारना यदि आप सपने में सांप को मारते हुए खुद को देखते हैं तो ऐसे सपनों का अर्थ अच्छा माना जाता है इसका मतलब है कि आने वाले दिनों में आपकी कोई बड़ी बाधा दूर होने वाली है और आपको श ऐसा सपना आए कि आपको एक साथ बहुत सारे सांप नजर आएं तो यह सपना बहुत अशुब माना जाता है। कहते हैं ऐसा सपना आने का हर्थ है कि आपको रियल लाइफ में एक साथ बहुत सारी समस्याएं घेरने वाली हैं। या फिर आपके जीवन में आर्थिक परेशान बढ़ने वाली हैं आपके पास पैसों की वजह से बहुत से काम अधूरे पड़े रहेंगे तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब और कॉमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखे धन्यवाद